नमस्कार, मैं अंकित स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे YouTube channel teacher education में। आज के इस क्लास में हम लोग पढ़ेंगे, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख रहे हैं, मेसोपोटामिया की सभ्यता। यह काफ़ी महत्वपूर्ण सभ्यता है। पिछली क्लास में हमने सिंधु घाटी की सभ्यता को पढ़ा था, तो जो लोग भी उस क्लास को नहीं देखे हैं एक बार उस क्लास को ज़रूर देख ले, तभी आपको मेसोपोटामिया की सभ्यता के बारे में अच्छे से समझ में आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस क्लास को। मेसोपोटामिया की सभ्यता जो है दुनिया की सबसे पहली सभ्यता मानी जाती है, यानी मेसोपोटामिया की सभ्यता जो है विश्व की प्राचीन सभ्यताओं में से एक मानी जाती है। मेसोपोटामिया का अर्थ क्या है उसे हम पहले समझेंगे। मेसोपोटामिया को जब हम दो भागों में विभाजित करेंगे तो होगा मेसोपोटामिया। मेसो का जो अर्थ है वह मध्य यानी बीच का क्षेत्र है, क्या बीच में, और पोटामिया का जो अर्थ है नदी से है, यानी किससे है, नदी से, यानी जल से है। जल का जो बीच का क्षेत्र है उसे क्या कहा जाता है, मेसोपोटामिया। मेसोपोटामिया जो है यूनानी भाषा में है। मेसोपोटामिया जो शब्द है वह यूनानी भाषा में है, जिसका अर्थ जैसे कि अभी हमने बताया जल के मध्य का क्षेत्र होता है। यह सभ्यता, कौन सभ्यता, मेसोपोटामिया की सभ्यता जो थी वह इराक में फल फूल रही थी। कहाँ फल फूल रही थी? इराक में फल फूल रही थी। बहुत ही उपजाऊ नदियों के बीच में यह सभ्यता का विकास हुआ। वह कौन-कौन सी नदियां हैं हम उसे देख लेते हैं। दजला और फरात नामक दो नदियों के मध्य के क्षेत्र में विकसित हुई थी, इसी कारण इसे मेसोपोटामिया की सभ्यता के नाम से जाना जाता है। काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसे आप लोग ध्यान रखेंगे। जैसा कि आप लोगों को एक बार बता देते हैं, दो नदियां इस प्रकार थी। एक नदी थी दजला, जैसा कि आप लोग यहाँ देख ध्यान देंगे, और एक नदियाँ यहाँ फरात। इन दोनों नदियों के बीच में यह सभ्यता विकसित हुई थी। नदी जो दो नदियों के बीच में विकसित होने के कारण इसे मेसोपोटामिया की सभ्यता के नाम से जाना गया। ठीक है, आगे हम देखेंगे कि इस क्षेत्र में तीन सभ्यताओं का और विकास हुआ, जिसे सुमेरिया की सभ्यता, बेबीलोनिया की सभ्यता और असीरिया की सभ्यता के नाम से जाना गया। इन तीनों सभ्यताओं को जब एक साथ सम्मिलित किया गया तो उसे मेसोपोटामिया की सभ्यता का नाम दिया गया। ठीक है, इन तीनों सभ्यताओं में सुमेरियन की सभ्यता, बेबीलोनिया और असीरिया की सभ्यता में सबसे जो महत्वपूर्ण सभ्यता है वह बेबीलोनिया की सभ्यता है। कैसे, आप लोग ध्यान रखेंगे कि कहा जाता है कि इराक में एक जगह है जिसे झूलता हुआ बगीचा के नाम से जाना जाता है। क्या? झूलता हुआ बगीचा के नाम से जाना जाता है।
कहा जाता है कि वहीं पर जो सिकंदर था उसकी मृत्यु हुई थी। सिकंदर की जहाँ मृत्यु हुई थी वहाँ पे उसके घोड़े का भी मृत्यु हुई थी, इसलिए उस जगह को क्या कहा जाता था? बुके फराल। क्या कहा जाता था? बुके फराल। काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसे आप लोग ध्यान रखेंगे। बुके फराल उस जगह को कहा जाता था। उस जगह का नाम बुके फराल इसलिए पड़ा कि सिकंदर के जो घोड़ा था उसका नाम था बुके फराल, उस, उसी के नाम पर उस जगह का नाम बुके फराल पड़ा। इसलिए इन सभ्यताओं में बेबीलोनिया की सभ्यता काफ़ी महत्वपूर्ण सभ्यता मानी जाती है। कहा जाता है कि जो मेसोपोटामिया की सभ्यता में तीन सभ्यता थी, सुमेरिया की सभ्यता उसे सभ्यता का ज-, सभ्यता का जन्म कहा जाता है। किसे? सुमेरिया की सभ्यता को। और बेबीलोनिया की सभ्यता को कहा जाता है कि उत्पत्ति को चरम सीमा तक पहुँचाने की सभ्यता जो है बेबीलोनिया की सभ्यता। और असीरिया की सभ्यता कहा जाता है कि वह जो है इस सभ्यता को आत्मसात किया था। आगे हम पढ़ेंगे सुमेरिया की सभ्यता। सुमेरिया की सभ्यता में पढ़ेंगे कि सुमेरिया की सभ्यता का विकास कैसे हुआ, उसकी राजनीतिक स्थिति क्या, क्या, क्या थी, सामाजिक जीवन कैसा था और आर्थिक जीवन कैसा था और धार्मिक जीवन किस प्रकार का था, उसे हम पढ़ेंगे और समझेंगे। ठीक है, सुमेरिया की सभ्यता जो थी वह मेसोपोटामिया में सर्वप्रथम सुमेरिया की सभ्यता का विकास हुआ था। इस क्षेत्र में अत्यधिक उपजाऊ होने के कारण, जैसा कि अभी हमने बात किया, जो दो नदियां थी वो दो नदियां बहुत ही उपजाऊ थी, इसलिए उपजाऊ होने के कारण उस नदियों के बीच के क्षेत्र में सुमेरिया की सभ्यता का विकास होता है। इस कारण इसे उपजाऊ क्रिसेंट कहा जाता है। किसे? सुमेरिया की सभ्यता को। ठीक है, सुमेरिया के सभ्यता के लोगों ने जो अपनी राजधानी बनाई थी सुमेर नामक, सुमेर नामक राजधानी बनाई थी, उसी सुमेर नामक राजधानी पर उस सभ्यता का नाम सुमेरियन की सभ्यता नाम पड़ा। तो इसे आप लोग ध्यान रखेंगे। आगे हम पढ़ेंगे सुमेरिया सभ्यता की राजनीतिक स्थिति कैसी थी और सामाजिक स्थिति कैसी थी, उस पर हम विशेष ध्यान रखेंगे। ठीक है, राजनीतिक स्थिति जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, जो दो नदियां थी दजला और फरात, इन दो नदियों के कारण इस क्षेत्र में अनेक द्वीप बन गए थे। इन द्वीपों में धीरे-धीरे सभ्यताओं का विकास हुआ। सभ्यताओं का विकास होने के कारण वे उस द्वीप में जो है राज्यों की स्थापना हो गई। राज्यों की स्थापना कौन-कौन से राज्य की स्थापना हुई थी सुमेरियन सभ्यता में? उर, किस, निस्पुर और इरिदु आदि जो राज्य थे, इस इन राज्यों का उन द्वीपों पर जो है जो स्थापना हुई थी। आगे हम पढ़ेंगे जो सुमेरियन की सभ्यता थी उसका जो शासन जो है धर्म पर आधारित था, काफ़ी महत्वपूर्ण है। किस प्रकार हम समझेंगे, जो राजा होता था वह ईश्वर का प्रतिनिधि समझा जाता था। सारगन प्रथम इस सभ्यता का संस्थापक था। काफ़ी महत्वपूर्ण है, आप लोग इसे ध्यान रखेंगे। जो सारगन प्रथम था वह सुमेरियन सभ्यता का संस्थापक माना जाता था। राजा के बाद यानी सुमेरियन सभ्यता का जो शासन व्यवस्था था वह धर्म पर आधारित था। राजा जो होता था वह ईश्वर का प्रतिनिधि होता था, लेकिन राजा के बाद उस राज्य का जो प्रतिनिधि करता था वह पुरोहित का महत्व दिया जाता है। पुरोहित यानी जो धार्मिक धार्मिक कर्म को करते थे उसे पुरोहित कहा जाता था। ठीक है, अब हम उनके सामाजिक जीवन के बारे में पढ़ेंगे कि सुमेरियन सभ्यता के लोगों की जो सामाजिक जीवन किस प्रकार थी। सुमेरियन सभ्यता के समाज पर धर्म का विशेष प्रभाव था, यानी जो उनका शासन व्यवस्था था वह धर्म पर आधारित था। इसीलिए तत्कालीन समाज को तीन वर्गों में विभाजित किया गया था। सुमेरियन सभ्यता जो थी उन सभ्यता में जो लोगों को, जो समाज में लोग थे उनको तीन वर्गों में विभाजित किया गया था। पहला था उच्च वर्ग, दूसरा मध्यम वर्ग और तीसरा निम्न वर्ग में विभाजित किया गया था। उच्च वर्ग में जो लोग थे वह शासक, सामंत और उच्चाधिकारी एवं पुरोहित आदि उच्च वर्ग में लोग आते थे। मध्यम वर्ग के जो लोग थे वह कृषक थे, व्यापारी थे, शिल्पी आदि लोग आते थे। ठीक है, इसके अतिरिक्त जो आपका निम्न वर्ग है, निम्न वर्ग में दास आते थे, यानी जो उच्च वर्ग के लोग थे, मध्यम वर्ग के लोग थे, उनके काम काज को जो जो करते थे वह निम्न वर्ग में आते थे। तत्कालीन समाज यानी सुमेरियन की सभ्यता में जो तत्कालीन समाज थी उसमें दहेज प्रथा का प्रचलन भी था, लेकिन फिर भी समाज में स्त्रियों को समान दृष्टि से देखा जाता था। तो काफ़ी महत्वपूर्ण है, आप लोग ध्यान रखेंगे। परीक्षा में यदि आपके विकल्प वैकल्पिक तौर पे पूछा जाए कि जो है किस समाज में दहेज प्रथा के प्रचलन था, तो सुमेरियन सभ्यता में। ठीक है, आगे हम देखेंगे कि सुमेरियन सभ्यता की आर्थिक जीवन क्या था, उनका मुख्य व्यवसाय क्या था, उस पर हम जो है विशेष ध्यान रखेंगे। सुमेरियन सभ्यता के लोगों का जो मुख्य व्यवसाय था कृषि था, यानी सुमेरियन सभ्यता के लोगों की जो आर्थिक जीवन जिस पे आधारित था वह कृषि था। वह कृषि जो है नहरों और बांधों का निर्माण करके वह कृषि को करते थे सुमेरियन सभ्यता के लोग। ठीक है, इस काल में यानी सुमेरियन सभ्यता के लोग में काल था, इसमें किसानों ने अपनी कुल उपज का एक बटा तीन भाग राज्य को कर देना पड़ता था। सुमेरियन सभ्यता के अंतर्गत व्यापार की स्थिति अच्छी थी, यानी सुमेरियन सभ्यता की जो व्यापारिक स्थिति थी वह काफ़ी अच्छी थी, जिससे लोग दूर-दूर के क्षेत्रों के साथ व्यापार करते थे। ठीक है, इस सभ्यता के निवासी जो खेती करते थे, कृषि करते थे, कौन-कौन से, यहाँ आप ध्यान रखेंगे, जो अनाज था खजूर, ऊनी वस्त्रों का आदि मिस्र एवं भारत में ले जाते थे। ठीक है, आगे हम देखेंगे इन देशों में सोना, चांदी, मूल्यवान पत्थर, हीरा आदि को लेकर जाते थे। यानी जो सुमेरियन सभ्यता के लोग थे वह मिस्र और भारत, भारत से मिस्र से जो है वह व्यापार करते थे। आगे हम देखेंगे इनकी धार्मिक स्थिति कैसी थी, धार्मिक जीवन कैसा था। सुमेरियन सभ्यता में धर्म का विशेष महत्व था, यानी जो शासन व्यवस्था थी वह धर्म पे आधारित थी। कैसे? प्रारंभ में केवल वह एक ही देवता यानी एक देववाद की पूजा किया करते थे। कौन? सुमेरियन की सभ्यता के लोग। बाद में अनेक देवताओं की पूजा करने लगे। प्राकृतिक शक्तियों में सूर्य एवं चंद्रमा की पूजा करते थे। यानी आप लोग ध्यान रखेंगे जो प्राकृतिक शक्तियां थी सूर्य और चंद्रमा, इनकी पूजा सुमेरियन सभ्यता के लोग करते थे। यहाँ धर्म एकेश्वरवाद से बहुदेववाद की ओर अग्रसर हुआ सुमेरियन सभ्यता में। इनकी लेखन कला किस प्रकार की थी उसे हम देखेंगे। सुमेरियन सभ्यता के लोगों की जो लेखन कला का भी ज्ञान था, इनकी जो लिपि थी वह कीलाकार लिपि कहा जाता था। काफ़ी महत्वपूर्ण, इसे आप ध्यान रखेंगे कि सुमेरियन सभ्यता के लोगों की जो लिपि थी वह किस प्रकार थी, तो कीलाकार लिपि थी। ठीक है, इस लिपि का आविष्कार जो है लगभग 3000 ईसा पूर्व के आसपास जो है सुमेरियन के लोगों ने किया था। किसका? कीलाकार लिपि का। ठीक है, जिसमें इनका था अक्षर थे, चिन्ह, चित्रों और संकेतों के माध्यम से वह इस लिपि को व्यक्त किया करते थे। इस लिपि को चिकनी मिट्टी की गीली तख्तियों पर नुकीली वस्तुओं से लिखा जाता था। यानी आप लोग ध्यान रखेंगे कि सुमेरियन सभ्यता की जो लिपि थी वह चित्रों के माध्यम से, चिन्हों के माध्यम से, संकेतों के माध्यम से जो चिकनी मिट्टी के घड़े होते थे उस पे जो है कलम के माध्यम से जो है लिखा जाता था, दर्शाया जाता था। ठीक है, इस लिपि में अनेक लेख प्राप्त हुए हैं। किसमें? किलाकार लिपि में। आगे हम पढ़ेंगे बेबीलोनिया की सभ्यता। इन सभ्यताओं में जो काफ़ी महत्वपूर्ण सभ्यता मानी जाती है बेबीलोनिया की सभ्यता। बेबीलोनिया की सभ्यता का विकास कैसे हुआ और बेबीलोनिया सभ्यता की राजनीतिक स्थिति क्या थी, सामाजिक, आर्थिक और धार्मिक जीवन किस प्रकार था, उस पे उसको भी हम जानेंगे और समझेंगे। सुमेरियन सभ्यता के पश्चात इस क्षेत्र में बेबीलोनिया की सभ्यता का जन्म हुआ। बेबीलोनिया सभ्यता के लोगों ने सुमेरियन सभ्यता को नष्ट करके उसमें कुछ सुधार करके पहले से अच्छा बनाया। यानी आप लोग ध्यान रखेंगे सुमेरियन सभ्यता के बाद बेबीलोनिया सभ्यता का विकास हुआ। बेबीलोनिया सभ्यता के जो लोग थे वह सुमेरियन सभ्यता को नष्ट करके उस जो है बेबीलोनिया सभ्यता को बनाए। इसी कारण बेबीलोनिया एवं सुमेरिया की सभ्यताओं में अनेक समानताएं पाए जाते हैं। किस प्रकार की समानताएं हैं बेबीलोनिया सभ्यता और सुमेरिया सभ्यताओं की, उसे हम जो है जब राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक और धार्मिक जीवन को पढ़ेंगे तो वहाँ पर उन समानताओं के बारे में पढ़ेंगे और समझेंगे। कहा जाता है कि बेबीलोनिया की सभ्यता के जो लोग थे वह घुमक्कड़ किस्म के थे, जिन्होंने 2000 ईसा पूर्व के आसपास सुमेर पर विजय प्राप्त किया। एक जगह था सुमेर नामक जगह था, उस पर विजय प्राप्त किया। इन्होंने बेबीलोन को अपनी राजधानी बनाई, यानी सुमेर पर विजय प्राप्त करने के बाद बेबीलोन जो जगह था उसको अपनी राजधानी बनाई। इसी कारण बेबीलोन को राजधानी बनाने के बाद इसी कारण ही इस सभ्यता को बेबीलोनिया की सभ्यता कहा जाता है। ठीक है, आगे हम पढ़ेंगे इसकी राजनीतिक जीवन किस प्रकार का था। यानी आप लोग ध्यान रखेंगे बेबीलोनिया और सुमेरिया सभ्यता की जो कई ऐसे समानताएं हैं जो एक समान, जैसे यहाँ देखेंगे राजनीतिक जीवन है कि बेबीलोन का सर्वप्रमुख जो शासक था हम्मुराबी था। काफ़ी महत्वपूर्ण, इसे आप ध्यान रखेंगे कि बेबीलोन का जो सर्वप्रमुख शासक था कौन था, हम्मुराबी। उसने लंबे समय तक, यानी आप ध्यान रखेंगे 2123 ईसा पूर्व से 2080 ईसा पूर्व तक शासन किया। कहाँ? बेबीलोन। बेबीलोन में भी राजा को ईश्वर का प्रतिनिधि माना जाता है, यानी काफ़ी महत्वपूर्ण है, आप लोग ध्यान रखेंगे कि सुमेरियन सभ्यता में भी राजा को ईश्वर का प्रतिनिधि माना जाता है और बेबीलोनिया की सभ्यता में भी राजा को ईश्वर का प्रतिनिधि माना जाता है। तो यहाँ आप समानताएं देखेंगे। हम्मुराबी न केवल अत्यंत शक्ति था, शक्तिशाली था, उसके साथ साथ योग्य भी था। उसने जो है विश्व को प्रथम कानून निर्माता के रूप में जाना जाता था, माना जाता था। कौन? हम्मुराबी जो है। ठीक है, उसकी जो कुछ संहिता है हम्मुराबी की संहिता, जो विश्व के इतिहास में एक विशिष्ट स्थान रखती है, उसके बारे में हम जान लेते हैं क्या-क्या है उसकी संहिता में, क्या-क्या उल्लिखित था। जैसा कि कानून को कोई भी हाथ में ले नहीं सकता, अपराधी को सजा देने का काम सरकार करता था। ठीक है, कानून अमीर और गरीब दोनों के लिए एक समान था। यहाँ हम ध्यान रखेंगे, कर्जदार को भी राहत देने के लिए रहन कर रखने की प्रथा चालू की गई थी, ब्याज की दरें निर्धारित की गई थी और मुआवजा देने की प्रथा भी चालू की गई थी। तो ये जो कानून व्यवस्थाएं बनाई गई थी हम्मुराबी की संहिता में यह उल्लिखित थी, तो इसे आप लोग ध्यान रखेंगे और याद भी रखेंगे।
आगे हम देखेंगे कि बेबीलोनिया की सभ्यता जो थी उसकी सामाजिक जीवन किस प्रकार की था, किस प्रकार वह सुमेरियन सभ्यताओं के समान थे। यानी बेबीलोनिया की सभ्यता का जो समाज था वह भी तीन वर्गों में विभाजित था, उच्च वर्ग, मध्यम वर्ग और निम्न वर्ग, जिसे दास वर्ग भी कहते हैं। यानी सुमेरियन की सभ्यता के जो समाज था उसे भी तीन वर्गों में विभाजित किया गया था और बेबीलोनिया की सभ्यता के समाज को भी तीन वर्गों में विभाजित किया था। इस व, इसमें जो उच्च वर्ग के लोग थे वह पुरोहित थे, यानी जो धार्मिक कार्य को किया करते थे, यज्ञ आदि को करते थे, तथा अन्य संपन्न व्यक्ति जो थे वह उच्च वर्ग में थे। मध्यम वर्ग में कौन-कौन थे? किसान एवं व्यापारी को रखा गया था। निम्न वर्ग में दास, जो इन सभी के कार्यों को किया करते थे, वह निम्न वर्ग में रहते। ठीक है, इस सभ्यता में जो सामान्यतः एक पत्नी प्रथा भी चलाई गई थी, काफ़ी महत्वपूर्ण, इसे आप लोग ध्यान रखेंगे कि पत-, पत्नी प्रथा किस सभ्यता में चलाई गई थी, तो आप लोग ध्यान रखेंगे बेबीलोनिया की सभ्यता में। बेबीलोनिया की सभ्यता में पत्नी प्रथा चलाई गई थी। ठीक है, कौन सी प्रथा? पत्नी प्रथा चलाई गई थी, तो काफ़ी महत्वपूर्ण है। अब आगे हम पढ़ेंगे इनकी आर्थिक जीवन किस प्रकार थी बेबीलोनिया की सभ्यता की। आर्थिक जीवन यानी इनका जो मुख्य व्यवसाय था वह कृषि था। किसका? बेबीलोनिया की सभ्यता का भी जो मुख्य व्यवसाय था कृषि था। इस सभ्यता में जो किसान थे वह संपन्न थे क्योंकि इनकी भूमि उपजाऊ थी। भूमि इसलिए उपजाऊ थी कि उपजाऊ जो नदियाँ थी दजला और फरात, आप लोग ध्यान रखेंगे दजला और फरात नदियाँ जो थी, उन दोनों नदियों के बीच में यह सभ्यता विकसित होने के कारण भी ही इस सभ्यता की जो भूमि थी, यहाँ के इस क्षेत्र की जो भूमि थी काफ़ी उपजाऊ थी, इसलिए इनका मुख्य व्यवसाय कृषि था। ठीक है, इस सभ्यता में व्यापार पर उन्नति था, सड़कों एवं जहाज़ों से व्यापार किया करते थे। कौन? बेबीलोनिया के सभ्यता के लोग जो है मिस्र से, आप लोग ध्यान रखेंगे मिस्र से इनका संबंध काफ़ी अच्छा था, जिसके कारण वह सड़कों और जहाज़ों के माध्यम से व्यापार किया करते थे। इसलिए इस सभ्यता के लोगों की जो व्यापारिक स्थिति थी काफ़ी उन्नत थी, काफ़ी अच्छी थी। ठीक है, आगे हम पढ़ेंगे इनकी धार्मिक जीवन किस प्रकार का था। क्या बेबीलोनिया की सभ्यता का जो धार्मिक जीवन था यह भी धर्म पर विशेष महत्व रखता था, यानी इनका जो शासन व्यवस्था था वह धर्म पे आधारित था। यहाँ जिगुरात अर्थात मंदिर राज्य की संपत्ति माने जाते थे। इस सभ्यता में अनेक देवी देवताओं की पूजा की जाती थी। किस सभ्यता में? बेबीलोनिया की सभ्यता में अनेक देवी देवताओं की पूजा की जाती थी, जिसमें पशु बलि का भी प्रचलन था, सूर्य और चंद्रमा की भी पूजा की जाती थी जो प्राकृतिक रूप से।
ठीक है, आगे हम पढ़ेंगे असीरिया की सभ्यता, जो इस सभ्यता की अंतिम सभ्यता है उसके बारे में पढ़ेंगे। इस सभ्यता का विकास कैसे हुआ, इसकी भी राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक धार्मिक जीवन किस प्रकार के था, किस प्रकार जो है तीनों सभ्यताओं में समानता है, उस पर भी हम विशेष ध्यान रखेंगे। हम्बूराबी, आप लोग ध्यान रखेंगे, जो शासक था बेबीलोनिया की सभ्यता हम्बूराबी, उनकी मृत्यु के बाद बेबीलोनिया का जो साम्राज्य था वह कमज़ोर हो गया। उस कारण जो है असीरिया के लोगों ने बेबीलोनिया पर आक्रमण करके उस पर अधिकार कर लिया। ठीक है, किस पे? बेबीलोनिया पर जो है असीरिया के लोगों ने हम्बूराबी की मृत्यु के बाद जो है आक्रमण करके उस पे अधिकार कर लिया। इन्होंने मेसोपोटामिया यानी जो दराज और जो है फराक दो नदियां थी उसके बीच जो बड़ा एक भूभाग था उसमें जो है अपना साम्राज्य स्थापित किया। इसी कारण आप लोग ध्यान रखेंगे वहाँ एक जो है नगर है, नगर था उस राज्य में जिसका नाम था अस्सूर। कहाँ? जो मेसोपोटामिया जगह था वहाँ एक राज्य है जिसका नाम था अस्सूर नगर ना, था। उसी कारण अस्सूर नामक नगर के कारण ही उस सभ्यता का नाम असीरियन कहलाया। ठीक है, इनका सबसे प्रसिद्ध शासक जो था असीरी बेत्रीपाल, काफ़ी महत्वपूर्ण है, आप लोग ध्यान रखेंगे। जो असीरिया की सभ्यता है उनका जो प्रसिद्ध शासक माना जाता है असीरी बत्रीपाल था। यह एक विद्वान शासक था क्या असीरिया की सभ्यता के। आगे हम पढ़ेंगे इनकी राजनीतिक स्थिति किस प्रकार की थी। असीरिया की राजधानी जो थी आप लोग ध्यान रखेंगे वह निनेवे, क्या थी? निनेवे थी। यह दजला नदी के किनारे स्थित थी। यानी जो असीरिया की सभ्यता थी, जैसे आप लोग ध्यान रखेंगे ये थी दजला और ये फराक नदियों के बीच में यह सभ्यता विकसित हुई थी। लेकिन जो असीरिया की जो राजधानी थी वह किस नदी के किनारे थी? तो यहाँ आप लोग ध्यान रखेंगे इस प्रकार थी, दजला नदी के किनारे होने के कारण ही। ठीक है, इस नदी की सभ्यता में कुल कुशल सुव्यवस्थित शासन की स्थापना हुई थी। किसमें? असीरिया की सभ्यता में। इस सभ्यता में राजा को ईश्वर का प्रतिनिधि माना जाता था, वह अत्यंत शक्तिशाली हो, हो शक्तिशाली होता था। जैसा कि हमने देखा कि जो सुमेरियन की सभ्यता थी, बेबीलोनिया की सभ्यता थी और असीरिया की सभ्यता थी, उन सभ्यताओं में जो समानताएं हैं यहाँ देखने को मिलती है कि जो उनकी राजनीतिक स्थिति थी उसमें जो ईश्वर का प्रतिनिधि के रूप में माना जाता था वह राजा को माना जाता था, जो एक अत्यंत शक्तिशाली था और कुशल भी था। ठीक है, आगे हम पढ़ेंगे कि प्रशासन की सुविधा हेतु साम्राज्य को इकाइयों में बांटा गया।
आप ध्यान रखेंगे जो सुमेरिया और बेबीलोनिया की सभ्यता थी उनमें जो समाज को बांटा गया था वह वर्गों में बांटा गया था, लेकिन सुमेरिया की सभ्यता को की समाज को इकाइयों में बांटा गया था। इकाइयों में बांटने के बाद उस इकाई का जो सर्वोच्च प्रमुख होता था वह राज्यपाल को कहा जाता था, यानी राज्यपाल को बनाया जाता था। राज्यपाल का कार्य क्या होता था? उस इकाई के लोगों से कर वसूलना, उनका प्रशासनिक व्यवस्था बनाए रखना एवं जनता की सुरक्षा करना उस इकाई के प्रमुख यानी राज्यपाल का प्रमुख कार्य होता था। ठीक है, इस सभ्यता में अपराधियों को कठोर दंड दिया जाता था, यानी आप लोग ध्यान रखेंगे कि इस सभ्यता का जो प्रशासनिक सुविधा व्यवस्था थी वह इकाइयों में विभाजित किया गया था लोगों का। उस इकाई का प्रमुख राज्यपाल था, यानी जो सर्व प्रमुख था वह अधिकारी राज्यपाल था, जिसका काम था प्रशासनिक व्यवस्था बनाए रखना और उस इकाई के लोगों से कर वसूलना और जनता की सुरक्षा करना। इसलिए उस सभ्यता की जो अपराध जो अपराधियों को कठोर दंड दिया जाता था। ठीक है, इस प्रकार हम समझेंगे। आगे हम पढ़ेंगे आर्थिक जीवन किस प्रकार था असीरिया की सभ्यता के। आर्थिक जीवन यानी असीरिया की सभ्यता के लोगों का जो व्यवसाय था वह कृषि थी, यानी असीरिया की सभ्यता भी कृषि प्रधान थी। यहाँ के लोगों का मुख्य व्यवसाय था खेती करना। कृषि के अतिरिक्त उद्योगों को भी विकसित होने लगा था, जिसमें असीरिया के लोगों ने लोहे का कार्य करना शुरू कर दिया था और लोहे का औजार बनाने वाले ये सर्वप्रथम लोग थे। काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसे आप ध्यान रखेंगे इस जो है पॉइंट को कि लोहे के औजार बनाने वाले सर्वप्रथम लोग कौन थे, तो आप लोग ध्यान रखेंगे असीरिया के सभ्यता के लोग। असीरिया के सभ्यता के लोग जो है लोहे का जो उनका उद्योग था वह लोहे का प्रयोग करते थे, इसलिए वह लोहे को औजार बनाने वाले प्रथम लोग माने गए। आगे हम पढ़ेंगे सामाजिक जीवन किस प्रकार था असीरिया के सभ्यता के लोगों का। इस सभ्यता के लोगों को समाज को तीन वर्गों में विभक्त किया गया था। उच्च वर्ग में सामंत एवं पुरोहित थे, मध्यम वर्ग में व्यापारी कुशल एवं कृषक थे और निम्न वर्ग में दास जो इन सभी के कार्यों को किया करते थे। इस काल में स्त्रियों की स्थिति अच्छी नहीं थी, पर्दा प्रथा प्रचलन थी। काफ़ी महत्वपूर्ण, इसे आप लोग ध्यान रखेंगे। एग्जाम में पूछा जाएगा कि पर्दा प्रथा किस सभ्यता में प्रचलित थी, तो आप लोग यहाँ ध्यान रखेंगे असीरिया की सभ्यता में। किसमें? असीरिया की सभ्यता में पर्दा प्रथा प्रचलित होने के कारण ही इस काल के स्त्रियों की जो दशा थी वह अच्छी नहीं थी। आगे हम पढ़ेंगे और अंतिम पॉइंट भी पढ़ेंगे, धार्मिक जीवन। असीरिया के सभ्यता के लोगों की धार्मिक जीवन किस प्रकार की थी।
यहाँ इस सभ्यता में धर्म का महत्व था, यानी जो शासन व्यवस्था थी वह धर्म पे आधारित थी। जो असीरिया की सभ्यता के लोग थे वह असुर, मर्दुक एवं ईश्वर की पूजा करते थे। असीरियन ने शक्ति के बल पर शासन की स्थापना की। यह अधिक समय तक कायम नहीं रही और इस सभ्यता का भी पतन हो गया। किस सभ्यता का? यानी असीरियन की सभ्यता का भी पतन हो गया। तो आज के लिए इतना ही। तो हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोगों को जो आज की क्लास में हम लोग पढ़े मेसोपोटामिया की सभ्यता, जिसमें सुमेरियन सभ्यता, बेबीलोनिया और असीरिया की सभ्यता, आप सभी लोगों को समझ आई होगी। तो फिर मिलते हैं अगले क्लास में अगले नए टॉपिक को लेकर। तब तक के लिए नमस्कार।